हिमाचल प्रदेश के कई प्रियाटक स्थालों पर पिछले कुछ दिनों में बाहरी राजी से आये प्रियाटकों द्वारा किये गए लड़ाई जगडों के मामलों के बाद पुलिस महानिदेशक के नर्देशों के अनुसार उन्हा पुलिस ने भी प्रवेश द्वारों पर चौकसी बढ़ाई है विशेश रूप से प्रदेश के सीमांत क्षेत्रों में पुलिस टीमों द्वारा रेंडम नाकों पर जोर दिया जा रहा है इन नाकों के जरीए प्रदेश के बाहर से आने वाले लोगों की गाडियां चेक की जाती है ताकि कोई भी व्यक्ती हिमाचल प्रदेश में ऐसी कोई वस्तू लेकर प्रवेश ना करें जिससे आगे चल कर स्थान्य लोगों को किसी प्रकार की दिक्कतों का सामना करना पड़ें सीमाओं पर पुलिस की मौझूदगी को स्थाई बनाया जाएगा फिलहाल चिला पुलिस के पास मौझूद जवानों से ही सीमांत क्शेत्रों पर नजर रखी जा रही है लेकिन जरूरत के अनुसार नफरी बनाने के लिए पुलिस सेट क्वार्टर को भी लिखा जाएगा तो या कोई ऐसी चीज ना हो जो कि किसी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट कर सके आगे जाके इसको मिस्यूद कर सके कोई यहां पे जो हमारे बॉर्डरिंग एरिया खासकर गगरेट हरोली और महतपूर वाला एरिया जो है वहां पे हमने स्पेशल नाके समयसमें पे लगाए है रेंडम तरीके से इसको लगा रहتा है जो हमारा यह एरिया क्योंकि बॉर्डरिंग है यहां पे लोगों का आना जाना लोगों के परिवार और जमीने बिजनस आक्रussa अक्रॉस बॉर्डर भी हैं तो आना जाना बहुत रेगलर रहता है और बॉर्डरिंग एरिया होने के न पर्मनेंट डिप्लाइमेंट जो है पुलिस की करेंगे ताकि किसी भी आने जाने के लिए जो भी व्यक्ति वहां पर आ रहा है या हमारी पुलिस प्रेजन्स जो है हर जगा पर खासकर बॉड्रिंग एरिया में प्रेजन्ट रहे हैं इसके चलते हम अभी तो इंटर्नली ही ज सेंथ की जो है रिक्वेस्ट इप पेज के उपी तुरू करें लाइफ टेइम्स टीवी के लिए उना से अमिच शर्मा के व्रेपो hr at the rate goingmotor.com पर